मेरे प्रिय बच्चों, आप सब लोगों का स्वागत है मेरे चैनल पर। प्यारे बच्चों, इससे पहले मैंने आपको जो व्याकरण के पार्ट्स बताए थे, वो सबसे पहले वर्ण विचार पूरा हो गया है। अब हम आ गए हैं शब्द विचार। शब्द विचार के अंतर्गत भी मैंने आपको सारे बता दिए हैं शब्द कितने प्रकार के होते हैं और किस किस के आधार पर होते हैं, वो आप इस वीडियो को देखने से पहले उन वीडियोज को आप देख लेंगे तो आपके लिए आसानी हो जाएगी। ठीक है, अब इसी शब्द विचार के अंतर्गत हम आते हैं शब्द के भेद में। ठीक है, और शब्द के भेद में जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच। ठीक, एक शब्द है उसी के भेद हैं ये, जैसे संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण, ये सब जो है उसी शब्द के भेद हैं। जैसे मैंने लिखा, मैंने क्या लिखा, सीता, सीता, सीता पढ़ती है। अब मैंने क्या लिखा, सीता पढ़ती है। अब ये तो पूरा क्या है, सेंटेंस हो गया है, हो गया। ठीक, अब इसमें सीता जो है एक शब्द है, ठीक, और ये शब्द क्या है, संज्ञा है। संज्ञा में भी क्या है, व्यक्तिवाचक संज्ञा है। पढ़ना क्या है, इसका क्रिया है। ठीक, पढ़ना क्या है, इसका क्रिया है। पढ़ना भी एक, पढ़ती भी एक सेपरेट शब्द है, यही पढ़ना जो है इसकी क्रिया है। आ गया बच्चों बात समझ में। ठीक, अमूमन जो है बच्चे संज्ञा तो पढ़ लेते हैं, लेकिन संज्ञा क्या है ये नहीं सब समझते हैं। संज्ञा जो है शब्द का एक भेद है। यहाँ तक आ गया। ठीक, अब मैंने लिखा कि ये वो वाली संज्ञा नहीं है जिसको हम फर्स्ट क्लास में, सेकंड क्लास में बच्चों को पढ़ा देते हैं कि संज्ञा किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान का नाम होता है। ठीक है, मैंने इसको बिल्कुल जो है आपके, क्योंकि ये वीडियो जो है कॉम्पिटेटिव एग्जाम वाले बच्चे भी इससे लाभ उठा रहे हैं, इसलिए मैंने उनको ध्यान में रखते हुए इसको जो है विस्तृत रूप दिया है। अब संज्ञा उस विकारी शब्द को कहते हैं जिससे किसी विशेष वस्तु अथवा व्यक्ति के नाम का बोध होता हो। ठीक है, अब संज्ञा विकारी जो है जो बदलता है, मैंने पढ़ाया था ना आपको शब्दों के भेद में विकारी और अविकारी पढ़ाया था कि उसमें संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया क्या होते हैं। संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण विकारी होते हैं। और जो हमारा अव्यय और क्रिया विशेषण होता है, एक जो अव्यय और क्रिया विशेषण होता है जिसको हम एडवर्ब बोलते हैं, वो जो है अविकारी शब्द होता है, वो बदलते नहीं हैं।
आई बच्चों बात समझ में। और अब जो है हिंदी व्याकरण में संज्ञा के, वैसे हिंदी व्याकरण में संज्ञा में इतने मतभेद हैं, इतने मतभेद हैं, कामता प्रसाद गुरु अलग कहते हैं, दूसरे व्याकरण अलग कहते हैं, लेकिन जो जनरल चलता है जिसमें सबकी मान्यताएं हैं हम उसको लेकर के चलेंगे। तो हिंदी व्याकरण में संज्ञा के कितने भेद हैं? पांच भेद हैं। देखो अब मैं बताती हूँ आपको, संज्ञा जो है व्यक्तिवाचक संज्ञा हो गई, जातिवाचक संज्ञा हो गई, तीसरा भाववाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा। ठीक, अब ये जो है सिंपल नहीं है, जो एग्जाम में आता है व्यक्तिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं, भाववाचक संज्ञा किसे कहते हैं, जातिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं, ये तो आता है हमारे किस में आता है, स्कूलिंग सिस्टम में आता है। अब जब हम स्कूलिंग स्तर के स्तर से पढ़ रहे होते हैं तब आता है, दो नंबर का आ जाएगा समूहवाचक संज्ञा किसे कहते हैं, उदाहरण सही समझाओ। लेकिन जब हम कंपटीशन में जाते हैं, एज कंपटीटर के तौर पर जाते हैं, हमारे ये नहीं आते हैं। फिलहाल जो है हमें सीखना तो पड़ेगा ही कि व्यक्ति व्यक्तिवाचक संज्ञा किसी विशिष्ट वस्तु या व्यक्ति का बोध हो। जैसे मेरा नाम गंगा है, गंगा क्या है, मैं एक ही हूँ, ठीक है, एक ही हूँ, उससे मेरी विशिष्टता का मतलब ज्ञात हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। जैसे श्याम है, श्याम एक लड़के का नाम है, हम कहेंगे वो श्याम जा रहा है, मतलब उसकी विशिष्टता जो उसकी पहचान है उसका मतलब हो रहा है। जैसे दिल्ली है, हमारी नेशनल कैपिटल है, दिल्ली है तो हम एक ही जानते हैं कि दिल्ली जो है एक स्पेशल सिटी है और ये हमारी कैपिटल है। जापान है, जैसे जापान एक स्पेशल कंट्री है जो क्या है, एक अपना विशिष्ट स्थान रखता है, इसको कहते हैं व्यक्तिवाचक। मतलब एक ही है वो, एक से एक से अलग नहीं है, दो जापान नहीं है, दो दिल्ली नहीं है, ठीक है। और हम जिसको जानते हैं किसी को हम स्पेशल स्पेशल कर रहे हैं, हालांकि गंगा अनेक गर्ल्स का नाम हो सकता है, ठीक है। गंगा जो है होली रिवर का भी नाम है, लेकिन वो होली रिवर करके ही जानी जाती है, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, जातिवाचक संज्ञा, ये बिल्कुल सिंपल है। अब जातिवाचक संज्ञा में लिए चलती हूँ आपको। किसी जाति के संपूर्ण पदार्थ व उसके समूहों का जब बोध होता है, जैसे उसको जातिवाचक संज्ञा बोलते हैं। जैसे घर है, घर बहुत सारे होते हैं। अब इसी घर को हम अगर बोल दें, इसी घर को हम अगर बोल दें नारायण हाउस, हम बोलते हैं, बोल, बोलेंगे नारायण हाउस, ठीक है। अब नारायण हाउस एक स्पेशल हो गया। घरों में भी एक घर की जो क्वालिटी है, जो घर की जाति है, उससे, उस जाति से निकल करके ये नारायण हाउस हो गया। अब ये क्या हो गया, व्यक्तिवाचक संज्ञा, क्योंकि इसका कोई अलग विशिष्ट पहचान है। घर तो बहुत हैं, लेकिन हमने कहा we have to go Narayan house, हमने नारायण हाउस में जाना है, तो नारायण हाउस क्या हो गया यहाँ पर? व्यक्तिवाचक संज्ञा होगी। वैसे ही पर्वत है, अगर हम पर्वत तो जातिवाचक संज्ञा है, अगर हम यहाँ पर एंडीज लेते हैं, एंडीज पर्वत लेते हैं, तो ये क्या हो गया? व्यक्तिवाचक हो गया, ठीक है। लेकिन पर्वत तो बहुत सारे हैं, उन पर्वतों में भी एक स्पेशल पर्वत है जो जिसको हम स्पेशली बोल रहे हैं, तो ये क्या हो गया? व्यक्तिवाचक संज्ञा हो गई, ठीक है। अब जैसे मनुष्य है, मनुष्य बहुत सारे मनुष्य हैं, नदियां हैं बहुत सारे हैं, मोर हैं बहुत सारे हैं, सभा हैं बहुत सारे हैं। तो ये कि, किसी भी जाति के संपूर्ण पदार्थों और उसके समूहों का बोध जिसको जिससे होता है उसको जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। अभी बच्चे कहाँ कंफ्यूजन करते हैं, जातिवाचक संज्ञा और समूहवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा और समूहवाचक संज्ञा में बहुत जो है क्या करते हैं, कंफ्यूजन करते हैं। अब इसमें क्या है, जातिवाचक संज्ञा एक ही जाति की, जैसे क्या है मनुष्य है तो मनुष्य एक ही जाति है, लेकिन जो समूह है, समूह है, समूह में अलग-अलग भी आते हैं। जैसे हम कहेंगे कि पूरे जानवरों का समूह बोलेंगे। अब जानवर मतलब उसमें कुत्ते भी हैं, बिल्ली बिल्ली भी हैं, तो वो किसमें आ गई, समूहवाचक संज्ञा में आ गई। जानवरों का समूह जो हमने बोला वो समूहवाचक संज्ञा में आ गई। अब कंफ्यूजन नहीं होगा आपको, ठीक है। अब आती है काम की बातें, जो बहुत स्पेशल है किसके लिए, हमारे कंपटेटर्स के लिए। अब कंपटेटर्स के लिए क्यों स्पेशल है, क्योंकि उसमें आता है जातिवाचक संज्ञा को व्यक्तिवाचक संज्ञा में बदलो, या फिर ये जाति, बहुत कंफ्यूजन है इसमें, जब जातिवाचक संज्ञा व्यक्तिवाचक हो जाती है या व्यक्तिवाचक संज्ञा जातिवाचक हो जाती है। राम, मैंने कहा कि राम तीन है या राम दो हैं अमूमन, ठीक है। जब हम बोलते हैं श्री राम या परशुराम, ये राम तो हम जो है श्री राम से लेते हैं, लेकिन हम राम तीन हैं जब कहते हैं तो ये जातिवाचक संज्ञा में आ जाता है। जैसे आजकल आप देखते होंगे डब्ल्यू डब्ल्यू ई देखते हैं आप लोग, बहुत सारे बच्चे देखते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू, जिसमें एक दूसरे को मारते हैं, ठीक है। और कभी-कभी गदा युद्ध जब हो जाता है हम कहते हैं अरे ये तो कलयुग के भीम हैं, तो उस समय ये भीम क्या हो गया, ये व्यक्तिवाचक न रह करके जब कलयुग का भीम हमने बोल दिया, ये एक व्यक्ति न हो करके ये जातिवाचक बन गया। यानी फाइटरों की जाति से हम किसका, किसको रिजेंबल कर रहे हैं, भीम को रिजेंबल कर रहे हैं।
यहाँ तक आ गया, समझ में आ गया कि जातिवाचक संज्ञा में हम क्या कर रहे हैं कि किसी एक नाम को उसकी जाति में बदल दे रहे हैं, ठीक है। हम कहते हैं कि, और दूसरा बहुत अच्छा उदाहरण, अरे ये तो कलयुग का हरिश्चंद्र है बोलते हैं। हरिश्चंद्र क्या है, बहुत दानी है, कोई दानवीर जैसे कल कलयुग में आ गए, ये तो कलयुग के हरिश्चंद्र हैं बोलते हैं। अब हरिश्चंद्र क्या हो गए यहाँ पर, व्यक्तिवाचक से जातिवाचक में बदल गए। आई बच्चों बात समझ में? अब कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अब मैंने आपको इससे पहले बताया बच्चों कि जब व्यक्तिवाचक, व्यक्तिवाचक जाति, जब व्यक्तिवाचक संज्ञा जातिवाचक वाचक बन जाती है, अभी उसको रिवर्स कर देते हैं हम। अब जातिवाचक संज्ञा जब व्यक्ति, जब एक जाति, एक जाति जो है व्यक्ति बन जाती है, जब पूरी ही जाति एक व्यक्ति बन जाती है, ठीक है। जैसे हम कहते हैं नेताजी ने आज़ादी में बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया है, वैसे नेता क्या है, जाति है एक, ठीक है। बहुत सारे लोग जो राजनीति से जुड़ते हैं उसको नेता बोलते हैं, लेकिन यहाँ नेताजी क्या है, किसको डिनोट कर रहे हैं, वो छुपा हुआ कौन वर्ड है यहाँ पर, कौन सा शब्द नेताजी के लिए छुपा हुआ है, वो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस। ये नेताजी जातिवाचक संज्ञा जो है कहाँ बदल गई, व्यक्तिवाचक संज्ञा में बदल गई। ऐसे हम बोलते हैं गांधी जी बहुत लोकप्रिय नेता थे, गांधी जी बहुत लोकप्रिय नेता थे। अब गांधी क्या है, एक जाति है, पूरे गांधियों को डिनोट करती है, लेकिन अब ये जाति कहाँ बदल गई, व्यक्तिवाचक में, यानी व्यक्ति में बदल गई, जो जिससे हमारा मतलब है मोहनदास करमचंद्र गांधी, हमारे बापूजी, ठीक। यहाँ तक आ गया समझ में। यही चीज़ आती है, जैसे जातिवाचक को व्यक्तिवाचक में बदलिए, अब आपका आ जाएगा वहाँ पर गांधी जी लोकप्रिय नेता थे, गांधी जी लोकप्रिय नेता थे। अब हम क्या करेंगे इसको कि हम सोचेंगे कि अरे गांधी क्या होता है, गांधी तो को तो जाति होती है एक, हम जातिवाचक में लगा देंगे। नहीं, गांधी को डिनोट कौन कर रहा है, मोहनदास। इशारा कहाँ की तरफ है, मोहनदास करमचंद्र गांधी जी की तरफ, हमारे बापूजी की तरफ, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है भाववाचक संज्ञा। बहुत सरल है, व्यक्ति या वस्तु के गुण धर्म अथवा दशा व्यापार का बोध जब कराता है उसको कहते हैं भाव। यानी हम इसको जो है भाववाचक, जो चीज़ भाव है हमारा, उसको हम एक चीज़ याद रखिए कि उसको हम डायरेक्ट छू नहीं सकते हैं, अपनी जो हमारी इंद्रियां हैं उससे छू नहीं सकते हैं, सिर्फ महसूस कर सकते हैं, उसको भाव बोलते हैं। यहाँ बिल्कुल स्थिति साफ हो जानी चाहिए कि उसको भाव बोलते हैं। जैसे लंबाई, लंबाई आप छू सकते हो लंबाई, ठीक है। जवानी है, चतुराई है, किसी की चतुराई को छू सकते हो, देख सकते हो? नहीं। आप समझ जाओगे, अरे कहते हैं कि ये तो बड़ा आ, वो है, चतुर है, ये तो बड़ा होशियार है, लेकिन उसकी होशियारी को आप सिर्फ महसूस करेंगे, देख नहीं पाएंगे, ना ही छू पाएंगे। अब देखिए, अब जाति जो भाववाचक संज्ञा होती है, इसका हम किस किस से इसको फॉर्म करते हैं, इस चीज़ इसको किस चीज़ किस किस चीज़ से इसका निर्माण करते हैं, जिसके एक तो आप इस लाइन को समझ जाएंगे, समझ जाइए कि जिस जिस भी शब्द के अंत में ई, पन, हट, वा, पर, श, ये प्रत्यय, प्रत्यय मतलब अंत में जो जुड़ता है, ठीक, अंत में ई, पन, हट, वा, पर, स जो प्रत्यय जुड़ता है, समझ जाइए वहाँ पर क्या है, भाव है। अब जाति से हम भाववाचक संज्ञा किस किस से बनाते हैं? जातिवाचक संज्ञा से, सर्वनाम से, विशेषण से, ठीक, और क्रिया से, ठीक। अब हम जो हमारा भाववाचक संज्ञा है उसका निर्माण करते हैं जाति जातिवाचक संज्ञा से, सर्वनाम से भी करते हैं, विशेषण से भी, क्रिया से भी। अब जैसे देखिए बच्चों, ये है हमारा भाववाचक संज्ञा। जैसे हम कहते हैं ये जाति जातिवाचक संज्ञा से हम भाववाचक संज्ञा बनाएंगे, ठीक है। जैसे हमारी जाति क्या है, बच्चा है, ठीक है। बच्चा एक मतलब छोटे बच्चों का जो जाति हो, होती है उसको हम बच्चा बोलते हैं। उससे अगर हम उससे भाववाचक संज्ञा बनाएंगे तो बचपन हो जाएगा। ऐसे ही बूढ़ा से बुढ़ापा, इंसान से इंसानियत, और कई में आता है डाकू, जैसे डाकू आपके एग्जाम में आ जाएगा, डाकू से आप भाववाचक संज्ञा बनाइए। अब भाववाचक संज्ञा बनाने में आपको एक जो है बिल्कुल ध्यान रखना पड़ेगा कि भाववाचक संज्ञा मतलब भाववाचक संज्ञा के तरीके से ही उसको बनाना है कि जो शब्द आप बनाएंगे उसको ना हम छू पाए ना हम देख पाए, ठीक है। जैसे हमको डाकू तो दिखता है, लेकिन डकैती, डकैती दिखती है हमको, चोरी कर दी कहते हैं, चोरी को हम पकड़ सकते हैं? नहीं पकड़ सकते, डाकू को तो पकड़ सकते हैं। जैसे हम कहते हैं दानव कहते हैं, दानव मतलब राक्षस, उसको तो पकड़ सकते हैं, दानवता इसको हम पकड़ नहीं सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर जवान है, कोई जवान, उसको तो हम देख सकते हैं, जा रहा है वो, उठ रहा है, लेकिन जवानी हम इसको नहीं देख सकते हैं, ना ही छू छू सकते हैं। जैसे पंडित है, पंडित क्या है, एक स्पेशल पर्सन है और उसकी पंडिताई है। और इन इन चीज़ों का ध्यान रखिए कि उसको भाव के तरीके से बनाना है, ठीक। अब ये तो थी जाति, जातिवाचक संज्ञा जो है, संज्ञा से हम क्या बनाएंगे, भाववाचक संज्ञा हमने बना दी। जो जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बना दी, जैसे दास है, दासता है, मानव है, मानवता है। अब आगे बनाते हैं हम, देखिए बच्चों, अब आगे बनाते हैं हम विशेष, विशेषण से भाववाचक संज्ञा, ठीक है। अब ये तो विशेषण है, ठीक। अब जैसे आप, आप अपना बड़प्पन दिखाइए, मतलब विशेषण है, उससे भाववाचक संज्ञा क्या बनी, बड़ा, ठीक। अब छुटपन, इससे क्या बनी, छोटा। ठंडक, इससे क्या बना, ठंडा। आई बच्चों बात समझ में। जैसे ये कहते हैं हम विशेषण, विशेषण भाववाचक संज्ञा क्या है, बड़ा, छोटा, सॉरी विशेषण क्या है, बड़ा, छोटा, ठंडा, अच्छा। और भाववाचक संज्ञाएं इसमें क्या बन गई, बड़प्पन है, छुटपन है, ठंडक है, अच्छाई है, बुराई है, ये सब भाववाचक संज्ञाएं बन गई। आ गया बच्चों बात समझ में। अब हम आगे लेंगे सर्वनाम से। सर्वनाम से हम कैसे बनाएंगे, जैसे सर्वनाम हम कहते हैं ये आपका अपना निर्णय है, अपना जैसे सर्वनाम है तो उसका भाववाचक क्या बन गया, अपनापन, पराया, परायापन, निज, निजत्व, ठीक। अब हम आगे क्रिया से भी अगर हम भाववाचक संज्ञा बनाएं तो क्रिया हो गई लिखना, और भाववाचक संज्ञा क्या हो गई, लिखाना। जैसे मिलना, मिलाई, दौड़ना, दौड़, खेलना, खेल, भूलना, भूल, झगड़ना, झगड़ा, ठीक। ये जैसे भूलना क्या है, एक क्रिया है, भूल जो है इसमें भाववाचक संज्ञा है। झगड़ना क्रिया है, झगड़ा जो है भाववाचक संज्ञा है। आप झगड़ते हुए देख देख सकते हो, लेकिन हम कहते हैं कि उन दोनों में झगड़ा हुआ तो आप उस चीज़ को देख नहीं सकते हैं, ठीक है। प्रिय बच्चों, ये जो है एक क्वेश्चन इसमें से ज़रूर आता है, ये थोड़ा सा ट्रिकी होता है, कंफ्यूजन होता है। सिर्फ आप ये ध्यान दीजिए कि इस शब्द से, जैसे क्रिया से, विशेषण से कौन सा ऐसा शब्द बन सकता है कि जिसमें, जिसको हम ना देख सकते हैं ना छू सकते हैं, सिर्फ महसूस कर सकते हैं। भाव मतलब महसूस करना। आगे चलते हैं।
अब आगे है मेरे प्रिय बच्चों समूहवाचक, जिसमें समूह का बोध होता है, जैसे सभा है, दल है, गिरोह है, डाकुओं का गिरोह बोलते हैं हम, वो क्या हो गया? समूहवाचक संज्ञा। यहाँ पर जो है किसी नेता की सभा हो रही है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो गया? समूहवाचक संज्ञा। द्रव्यवाचक संज्ञा बहुत सरल है, नापतोल वाली जितनी भी वस्तुएं होती हैं वो द्रव्यवाचक संज्ञा का बोध कराती हैं। द्रव्य मीन्स मटेरियल, वैसे जैसे सोना है, चांदी है, पानी है, तेल है। अब इसमें हम इंग्लिश में एक चीज़ और पढ़ते हैं, क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव नाउन। वो जो है अभी आ, सिर्फ मैं इतना ही बोलूँगी, जैसे कि हम कहते हैं कि द्रव्यवाचक संज्ञा है। अब द्रव्यवाचक संज्ञा तो है, लेकिन जब हम बोलते हैं वन लीटर ऑयल बोलते हैं, वन लीटर ऑयल, तो ये क्या हो गया? एक लीटर तेल हम बोलते हैं। जब हमको स्पेशल बोला गया है कि एक लीटर तेल, तो ये किस में आता है? क्वांटिटी है उसकी एक लीटर तेल, यानी जिसको हम क्या कहते हैं? क्वांटिटिव, क्वांटिटिव नाउन, ठीक, इंग्लिश में क्वांटिटिव नाउन बोलते हैं उसको, ठीक है। मैं प्यारे बच्चों, ये तो था संज्ञा का, ठीक है। इससे आगे का वीडियो आपका सर्वनाम आएगा। सर्वनाम जो है शब्द का दूसरा भेद है। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो भी आप कमेंट कीजिएगा। अगर कहीं किसी पेपर में कोई क्वेश्चन आया है जो आपको वीडियो से रिलेटेड है और वो आपको नहीं आ रहा है तो भी कमेंट कीजिएगा, हम उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश कर, करेंगे। स्वस्थ रहिए, खूब मेहनत कीजिए, आगे बढ़िए। जय हिंद, जय भारत।